Back to my channel. मेरे इस चैनल में आप लोगों का फिर से स्वागत है। पेरेंट्स, मैं आज एक बहुत ही रिक्वेस्टेड टॉपिक के ऊपर वीडियो लेके आई हूँ, जो है बच्चे की बिहेवियर के ऊपर। आप कैसे घर में कुछ इजी टेक्निक के माध्यम से बच्चे की बिहेवियर को करेक्शन कर सकते हो। पहले आप बेसिक में स्टेप बाय स्टेप करके आप चलो। मैं ये वाला वीडियो पहले डाल रही हूँ क्योंकि इसके बाद भी बहुत सारा गुड हैबिट की वीडियो मैं डालूँगी जो आपको कराना है। बच्चे की कोई भी बैड बिहेवियर हो, जैसे फ्लैपिंग हो गया या फिर आप एग्रेशन हो गया, स्पीटिंग हो गया, जो भी बैड बिहेवियर हो आपको रिड्यूस करने से पहले आपको बच्चों को पहले गुड बिहेवियर इंट्रोड्यूस करना है और आपको बोलना है हमको ये बैड बिहेवियर नहीं करना है, हमको सिर्फ गुड बिहेवियर करना है, because आप गुड बॉय हो या फिर आप गुड गर्ल हो। आपको इस टाइप से ही बच्चों को बोलना है। उसके बाद मैं पैसों के ऊपर एक वीडियो बनाऊंगी, वो भी एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। पहले आप ये वीडियो बच्चों को कराओ, उसके बाद नेक्स्ट में जो वीडियो मैं डालूंगी वो पैसों के ऊपर वीडियो डालूंगी। पेरेंट्स प्लीज़ ये सारा एक्टिविटी आप बच्चों को कराओ।
बच्चों को कुछ भी स्पीच एक्टिविटी सिखाने के लिए जो चाहिए वो है नाउन बुक। आपको एक एक जो गुड हैबिट का जो पिक्चर है वो आपको इस टाइप से निकालना है, या फिर आप फ्लैश कार्ड ऑनलाइन से भी खरीद सकते हो। ये सारा फ्लैश कार्ड मैंने कृष की थेरेपी सेंटर से पाया था और इस तरह से मैं उसको good habits की और स्पीच की हर एक एक्टिविटी कराती थी। मैं नाउन बुक में good habits की एक एक पिक्चर को पेस्ट किया है, आपको भी इस टाइप से पेस्ट करना है और बच्चों को सुबह शाम दो टाइम आपको दिखाना है। इससे बच्चे की स्पीच में भी बहुत इम्प्रूवमेंट आती है। मैं क्रिश को पहले इस एक्टिविटी कराती थी जब उसका स्पीच मैंने डेवलपमेंट करी थी। मैं इस पिक्चर कार्ड को क्रिश को डिफरेंट डायरेक्शन में टच कराऊंगी, आपको भी इस टाइप से कराना है। जैसे क्रिश टच करो, गर्ल सिटिंग कर रहा है, क्रिश टच करो, गर्ल स्कूल जा रहा है, टच करो, बॉय बुक पढ़ रहा है और बॉय राइटिंग कर रहा है। आपको इस टाइप से हर एक डायरेक्शन में बच्चों को टच कराना है। अब इस डायरेक्शन में टच कर सकते हो। अगर आपका बच्चा की अंडरस्टैंडिंग बहुत कम है तो आपको इस टाइप से करना है। Krish, give me your finger, right hand. इधर गर्ल सिटिंग कर रहा है, sitting is a good habit. इधर गर्ल स्कूल जा रहा है, school going to school is a good habit. Give me hands. इधर बॉय राइटिंग कर रहा है, writing is a good habit. इधर बॉय रीडिंग कर रहा है, reading is a good habit. Parents, आपको हर एक गुड हैबिट को इस टाइप से इंट्रोड्यूस करना है एक एक करके। पहले नाउन बुक में कराओ, नाउन बुक में टच कराने के बाद आप इसको ओपन करके फिर से आप बच्चों को इंट्रोड्यूस करो। फ्रेंड्स, उसके बाद आपको इस टाइप से गुड हैबिट की फ्लैश कार्ड को रखना है और बच्चों को बोलना है, cycling is a good habit, blowing is a good habit, bathing is a good habit. पहले आप दो दो कार्ड इंट्रोड्यूस करो, उसके बाद आप पहले फोर कार्ड रखो, उसके बाद सिक्स कार्ड रखो। तब जैसे इधर eating is a good habit, playing is a good habit and painting is a good habit. उसके बाद आपको बच्चों से क्रॉस चेक करना है कि बच्चे की कितनी अंडरस्टैंडिंग हुई है। उसके बाद आपको करना है Krish, cycling is a good habit, playing is a good habit, painting is a good habit, eating is a good habit, blowing is a good habit and bathing is a good habit. आपको बच्चों से इस टाइप का कार्ड लेना है, पर आप पहले दो कार्ड से स्टार्ट करो बच्चे की अंडरस्टैंडिंग की हिसाब से, उसके बाद आप धीरे धीरे कार्ड की संख्या बढ़ाओ। फ्लैश कार्ड दो टाइम कराने के बाद आपको बच्चों से पूछना है कि बच्चों की गुड हैबिट के बारे में कितना पहचान हुआ है। मैं भी क्रिश को पहले पहले गुड हैबिट की फ्लैश कार्ड दो टाइम कराती थी, क्योंकि उसकी थेरापिस्ट ने बोला था, क्योंकि गुड हैबिट जितना बच्चों को आ, मैंने मालूम होगा बच्चों की उतनी बिहेवियर करेक्शन होगा। चलो क्रिश, आप फिंगर को पॉइंट करके बोलो।
My booking is a good habit. Eating is a good habit. My brushing is a good habit. My writing is a good habit. My combing is a good habit. Reading is a good habit.
Very good Krish, आपको इस टाइप से बच्चों को आ, बोलना है। उसके बाद बच्चों से पूछना है। अगर आपका बच्चा नॉन वर्बल है तो आपको बच्चों के सामने इस टाइप से बोलना है, book reading is a good habit, eating is a good habit. बच्चों के सामने रख के बोलना है अपने मुंह के पास। Brushing is a good habit, आपको इस टाइप से बोलना है दो टाइम। बच्चों को फ्लैश कार्ड कराने के बाद आपको इस टाइप से ऑब्जेक्ट से बच्चों को गुड हैबिट की पहचान कराना है। जैसे देखो, हम राइटिंग किससे करते हैं, आप इस टाइप से पहले बोलो, हम पेंसिल से राइटिंग करते हैं, writing is a good habit. हम ग्लास से वाटर पीते हैं, drinking is a good habit. हम मग से बाथिंग करते हैं, bathing is a good habit. Ball से प्लेइंग करते हैं। इस टाइप से अगर आप बच्चों को बोलोगे तो बच्चे की गुड हैबिट की तो पहचान होगा, उससे बच्चे की लैंग्वेज भी बहुत सारा डेवलपमेंट होता है इस एक्टिविटी से। आप ऑब्जेक्ट देख के क्रिश गुड हैबिट बोलेगा। क्रिश को मैं इस टाइप से ही गुड हैबिट सिखाया है, इसलिए वो इतना अच्छा हो गया। आप गुड हैबिट बोलो।
My writing is a good habit. My Eating is a good habit. Eating is a good habit. Nail cutting is a good habit. Combing is a good habit. Squeezing ball is good habit.
Is a yes,
Bathing is a good habit. Book reading is a good habit.
very good. आपको इस टाइप से बच्चों को सिखाना है। आपको इस टाइप से बोलने के बाद आपको इस टाइप से इंट्रोड्यूस करना है। अगर आपका बच्चा नॉन वर्बल है तो बोलना है writing is a good habit, हम पेंसिल से राइटिंग करते हैं। Playing is a good habit, या फिर squeezing is a good habit, eating is a good habit, always eat healthy food. Parents, उसके बाद आपको गुड हैबिट का ऑब्जेक्ट को बच्चों के सामने रखना है और बच्चों से क्रॉस चेक करना है कि बच्चे की ये सारा गुड हैबिट को कितना अंडरस्टैंडिंग हुई है। इसलिए आपको बच्चों से लेना है, जैसे क्रिश हमको वो दे दो जिससे हम बातिंग करते हैं, हमको वो दे दो जिससे हम ईटिंग करते हैं, हमको वो दे दो जिससे हम ड्रिंकिंग करते हैं, हमको वो दे दो जिससे हम राइटिंग करते हैं, हमको वो दे दो जिससे हम नेल कटिंग करते हैं, हमको वो दे दो जिससे हम बुक रीडिंग करते हैं, हमको वो दे दो जिससे हम बॉल प्लेइंग करते हैं, हमको वो दे दो जिससे हम कोम्बिंग करते हैं। वेरी गुड। आपको इस टाइप से बच्चों से ऑब्जेक्ट की लेना है जो गुड हैबिट का ऑब्जेक्ट है और बच्चों से सामने इस टाइप से बोलना है। पेरेंट्स, उसके बाद आपको गुड हैबिट का पिक्चर को प्रिंट आउट निकाल के बच्चों के सामने इस टाइप से दिखाना है और बोलना है, जैसे wash your hand before and after eating is a good habit, healthy eating habit is a good habit, take a bath daily is a good habit. आपको इस टाइप से कुछ गुड हैबिट का पिक्चर को आपको प्रिंट आउट निकाल के बच्चों के सुबह शाम दिखाना है। अगर आपका बच्चा नॉन वर्बल है तो कोई बात नहीं, आपको बच्चों के सामने इस टाइप से बोलना है। बच्चों के होके आप बोल दो, pray to God is a good habit. देखो हम फॉलो रूल्स करते हैं, देखो हम जेब्रा क्रॉसिंग के ऊपर ऑलवेज रोड क्रॉस करते हैं, ट्रैफिक सिग्नल हमको देखना है, उसके बाद हमको एल्डर को रिस्पेक्ट करना है, वाटर को वेस्ट नहीं करना है। इस टाइप से आपको बोलना है बच्चों के सामने। फ्रेंड्स देखो क्रिश को मैंने इतना सारा गुड हैबिट उसके बाद बैड हैबिट का वर्कशीट कराया है, उसमें से आपको मैं शेयर करी हूँ। चलो क्रिश आप गुड हैबिट पढ़ो।
Wash your hand before and after eating healthy habit. Take a bath daily. Drink plenty water. Keep your room clean. Habit of sleeping early.
Very good. ये भी पेज पढ़ो पढ़ो।
Pray to God. Follow rules. Respect others. Do not waste the water. Habit the book with the go. Be kind to others.
आपको इस टाइप से बच्चों को पढ़ाना है गुड हैबिट। आपको दो टाइम इस टाइप से गुड हैबिट अगर आप पढ़ाओगे तो बच्चे की बिहेवियर बहुत ही अच्छा हो जाएगा। और कौन सा गुड बिहेवियर है, कौन सा बिहेवियर हमको करना है वो भी हमको बोलना है, और कौन सा बिहेवियर नहीं करना है वो भी बोलना है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये सारा वीडियो अच्छी लगे तो अपने बच्चों के साथ ज़रूर कराओ। और उसके बाद मैं बहुत सारा गुड हैबिट की वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करूंगी और बहुत सारा इस टाइप की वर्कशीट भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। पहले आप ये बेसिक कराओ, उसके बाद मैं स्टेप स्टेप करके शेयर करूंगी। अगर ये सारा एक्टिविटी आप लोगों को अच्छी लगे तो मेरे इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।